आई आपका स्वागत है आज बात करते हैं इन फरिडिलीटी बंध्यत्व उसके बारे में और उसका कॉसे साइकोलजी उसके बारे में बात्चीत करते हैं मेरा ना में डॉक्टर दीपक रहेकर में बनोविकार सेख्ष्रोग संभूहन तथा वेस्टन मुख्चा यू महराष्ट में अकॉला में प्रैटिस करता हूं एक विभाइत कपल मेरे पास में जोड़ा मेरे पास में आया चार साल शादी को हुए और अभी तक बच्चा नहीं तो उनको पूछा कि आपने क्या सब टेस्ट होगरी किया क्या अब हमने सब टेस्ट किये सब डॉक्टरों के पास में जाके आए और सब बोलते कि नॉर्मल थरेडी मिलियन था और एक बार उसका रिपोर्ट जो है वो 45 मिलियन था एक बार का 30 मिलियन था पर एमेल पर सिसी उसमें सचमुच कुछ दिखाई नहीं दे रहा था प्र प्रॉब्लम क्या है प्र पूचा तो पहले मेरी है ना सेक्स करने की इच्छा है नहीं होती है लाक लें लेंगा और फिर वो जोड़ प्रॉच कर लेगा नहीं दीन साथ दीन से वाहाँ घर पे नहीं है एपने कर लेता हूं तो फिर मेडिसिन ले कि वहों कर लेता हूं तो में प्रॉमें में में कम से कम 10-12 दिन मेडिसिन लेता है और मेडिसिन एक बार ले लिया वर्दानाफिल है या तादालाफिल है या शिल्दानाफिल कोई भी मेडिसिन लेता हूंगा तो वो ले लिया उसने तो फिर उसको एक नाइट में दो दो बार वो कर सकता है मगर मेडिसिन लेके फिर उसको साइड एफेक्ट आने लगे पेट में अंगार सरदर्ध है गरम ऐसा पूरा बदन उसका हैसास होना तो मेडिसिन भी किते लूँ पर जब हमने हिस्टी लिया उसकी पूरी मैला आपको आना पड़ेंगा साइकोलोजिकल थेरपी के लिए साइक वह करते हैं उसके दिमाग में पहले से बैठा हुआ था किने सिस्टर साइदी ने करना और वो बड़े लोगों ने जोर कि आई हिए मामा की लड़के तो चलता है तो मामा की लड़की शादी होके बुआ के तरफ आही चलता है अपने इसमें तो फिर कोई प्रम्म ने मगर पारबर रहाता है कि यह मेरी बहन है और मैं बहन के साथ में कैसा क्या सेक्स करो इसलिए वह भी होता था उसको दूसरा फिर जब मालूम पड़ा तो बच्पन में इतने माउसी के साथ में उसका सेक्स हुआ था अब उस समय तो उसका कोई एरेक्शन नहीं हो रहा था मगर उसके अंटी ने जबरदस्ती उसके साथ में किया और उसको ऐसा सेक्स करने का एहसास उसने खुद को करके लिए ऐसा उसको याद आ रहा है उसको पक्का कुछ याद नहीं आ रहा था क्या हो गया और कुछ तभी बहुत भैनक हो गया और वो उसके मौसे ने कर लिया और अभी तक उसने किसको बताया नहीं था तो एक वो था कारण फिर मैंने वाला और क्या है और यह निकला कि बच्पन में उसने सदनली घर में प्रवेश कर लिया तोड़ा जल्दी घाया था घर उजया गया और जब आ गया तो अन्दर गुज गया तो उसके ममी पपा सेक्स कर रहे थे और वो उसने देख लिया को सब्सक्राइब का फिर वहां से भारएं ग्रुना जसी होगी कैने नहीं युल दो गलत थीक नहिंभा फिर बहं कर लिए तो बहॉन के साथ या तो भीredit सबस्क्राइब बच्चे करते हो टून झो ठीक है कि आपके आपके不सक्ष घृपी किरेंगे वो निकाल लेंगे जो भी अंदर एक बिलीफ बैठे हुआ है एक आसे पक्के विश्वास बैठे हुए है वो निकालेंगे फिर आपको जो psychological trauma हो चुका है subconscious mind में तो वो निकालेंगे hypnotherapy से और फिर उसको psychotherapy देने का मैंने plan कर ली फिर उसको psychotherapy, hypnotherapy और फिर psychosexual counseling वो फिर किया और वो दिरे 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 उसको interest आने लगा और वो ठीक हो गया एक बार मुझे मिला तो भी ठीक है अच्छा हो रहा है वो जो दिमाग में जो अटका हुआ था पास्ट का वो जब निकाल लिया पास्ट का हुआ एक दम फ्री हो गया और वहां से उसका sex life ठीक हो तो ऐसा होता है कि बच्चा ने होने का psychological कारण भी होता है कि बच्चा ने हो रहा infidelity है बंदेत हुआ है और psychology हम ठीक कर ले तो इधर बच्चा हो जाता है तो आपको अच्छा लगा तो जरूर आपके परीचिस सब लोगों को share करो जिनको बच्चे नहीं हो रहे है ताकि उनक तो एधी psychological problem होगा तो वो deal करेंगे और एक अच्छा वहवाई जीवन वो जी सकेंगे थैंक यू बरी मच्च